हाय गाइस, मैं हूं रेखा चौधरी और स्वागत है आप सभी का CUET by Student Khabri के नए वीडियो में। तो यार आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं central university of odisha के बारे में। जी हाँ, एक्ट ऑफ पार्लियामेंट 2009 के तहत बनी ये यूनिवर्सिटी जो है कोरापुट उड़ीसा में सिचुएटेड है। Ranking की बात करें, NIRF national institutional Ranking framework 2023 में जो इसका रैंक है वो है 150 से 200 के बीच। बाकी अप्रूवल्स यूजीसी और नैक ए ने इसको अप्रूव किया है। कैंपस एरिया की बात करें तो 450 एकड़्स में फैला हुआ है। ऑफिशियल वेबसाइट है cuo.ac.in। आगे हम बात करते हैं यहाँ पर यूजी कोर्सेज जो CUET यानी सेंट्रल यूनिवर्सिटी Eligibility टेस्ट के अंदर जो है यूजी कोर्सेज जो यहाँ पर ऑफर किए जाते हैं। सबसे पहले यहाँ पर है इंटीग्रेटेड एमएससी इन मैथमेटिक्स और यहाँ पर जो कोर्स ऑफर किया गया है वो है integrated MSc in mathematics again. उसके बाद यहाँ पर डोमेन की अगर हम बात करें तो इंग्लिश, मैथमेटिक्स और फिजिक्स है। Eligibility की बात करें इस प्रोग्राम की तो वो है ट्वेल्थ में साइंस होना चाहिए, मैथमेटिक्स और फिजिक्स जो है आपका होना इंपॉर्टेंट है एज अ सब्जेक्ट्स। ऑल्सो 55% मार्क्स और 55% मार्क्स इन मैथमेटिक्स। और यहाँ पर आप देख सकते हैं 5% का यहाँ पर रिलैक्सेशन भी दिया गया है टू एससी, एसटी और पीडब्ल्यूडी कैंडिडेट्स। आगे हम बात करते हैं यहाँ पर कोर्स फीस की। तो कोर्स फीस यार आप देख सकते हैं हर सेमेस्टर की जो कोर्स फीस है वो है, अ, 6 से 7 हज़ार, यानी पर सेमेस्टर 6 टू 7,000 यहाँ की कोर्स फीस है। हॉस्टल फीस की बात करें पहले सेमेस्टर की 4 से 5 हज़ार और बाकी जो दूसरे सेमेस्टर्स हैं उनकी 3 टू 4,000 यहाँ पर हॉस्टल फीस होती है। आगे हम बात करें एडमिशन्स 2023 और 24, तो यार यहाँ पर मैं एक चीज़ बता दूं कि जो लास्ट डेट है यूजी रजिस्ट्रेशन की वो 27 जुलाई है, शाम 5 बजे तक आप यहाँ पर रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं। तो जल्दी जाओ यहाँ पर भी रजिस्ट्रेशन कर लेना, कल लास्ट डेट है। उसके बाद यहाँ पर जो पहली मेरिट लिस्ट जो है वो डिक्लेयर होगी 28 जुलाई, यानी कल आपकी रजिस्ट्रेशन और परसों यहाँ पर फर्स्ट मेरिट लिस्ट डिक्लेयर कर दी जाएगी। उसके बाद यहाँ पर क्लासेस के कमेंसमेंट को देखें, एकेडमिक सेशन जो शुरू होगा वो होगा 7 अगस्त 2023 को। आगे हम बात करते हैं फैसिलिटीज की, तो यूनिवर्सिटी में क्या-क्या फैसिलिटीज़ हैं। अच्छी सी सेंट्रल लाइब्रेरी है, आईसीटी इनेबल्ड क्लासेस हैं, लेबोरेटरीज हैं, वाईफाई है, हॉस्टल है बॉयज़ और गर्ल्स दोनों के लिए। यहाँ पर आगे है हेल्थ सेंटर, कैफेटेरिया, ऑडिटोरियम है, म्यूजिक रूम है और आर्ट गैलरी और भी बहुत कुछ। तो आगे चलते हैं यार, यहाँ पर आगे हम बात करें तो यहाँ पर स्कॉलरशिप्स की अगर हम बात करें तो यहाँ पर यूनिवर्सिटी काफ़ी तरह की स्कॉलरशिप्स प्रोवाइड करती है। पहला है यहाँ पर सेंट्रल यूनिवर्सिटी स्कॉलरशिप, उसके बाद है मेरिट कम मीन्स स्कॉलरशिप, उसके बाद एक हॉस्टल स्कॉलरशिप भी यहाँ पर अवेलेबल है, मेस स्कॉलरशिप है, लाइब्रेरी स्कॉलरशिप है और scholarship for S C, S T, O B C and P H students. तो ये जो हैं इन स्टूडेंट्स के लिए S C, S T, O B C and P H students के लिए भी यहाँ पर स्कॉलरशिप अवेलेबल है। आगे हम बात करते हैं यहाँ पर Placements की। तो यार Placements अपॉर्चुनिटी ज़्यादा हाई नहीं है यहाँ पर, तो काफ़ी मीडियम सा पैकेज है। 2022 की अगर हम बात करें तो एमबीए कोर्स में जो एवरेज प्लेसमेंट यहाँ पे हुआ है वो हुआ है 2.50 एलपीए का। ओवरऑल यूजी के प्रोग्राम की बात करें, कोर्स की बात करें तो यहाँ पर जो प्लेसमेंट 2022 में हुआ है विच वाज 1.80 एलपीए। बाकी पीजी के कोर्सेज की अगर हम बात करें तो यहाँ पर जो एवरेज प्लेसमेंट है वो है डेढ़ lakh per annum. Overall PG integrated five year course की अगर हम बात करें पैकेज की, तो वो भी यहाँ पर लगभग लगभग 1.50 एलपीए यहाँ पर देखा गया है। आगे हम दूसरे कोर्सेज की अगर हम बात करें, एमबीए कोर्स की अगर हम बात करते हैं तो यहाँ पर जो प्लेसमेंट रेट है 2021 का प्लेसमेंट रेट आप देख सकते हैं। यहाँ पर टोटल स्टूडेंट्स जो कि प्लेसमेंट में बैठे थे वो थे 30 और यहाँ पे जो स्टूडेंट्स प्लेस हुए हैं वो है अराउंड 6। 2022 की बात करें, यहाँ पर प्लेसमेंट रेट जो है again total students number of जो Placements में बैठे थे वो थे 30 और यहाँ पर जो प्लेस स्टूडेंट्स हैं वो 20 है। कंपैरिजनली मतलब अगर कंपैरिजन करें 2022 का 2021 से, तो यहाँ पर 2022 में जो है प्लेसमेंट अपॉर्चुनिटीज हाई रही है। बाकी अगर ओवरऑल यूजी के 3 साल के प्रोग्राम की अगर हम बात करें तो यहाँ पर 2021 के अंदर स्टूडेंट्स दो स्टूडेंट सिर्फ प्लेस्ड हुए हैं, यहाँ पर 2022 में 3 स्टूडेंट प्लेस्ड हुए हैं। तो ओवरऑल यहाँ जो है आप प्लेसमेंट रेट देख सकते हैं। आगे हम बात करते हैं यहाँ पर हैंग आउट प्लेसेस की। तो जाहिर सी बात है कॉलेज है, आसपास कोई रिलैक्स करने की कौन सी कौन सी जगहें हैं, तो आप देख सकते हैं सुनाबेड़ा लेक हो गई, सुनाबेड़ा वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है यहाँ पर, कपिल आश्रम है, चित्रकोंडा है। तो ये सभी कुछ ऐसी जगहें हैं जहाँ पर आप आसपास रिलैक्स कर सकते हैं। कनेक्टिविटी की बात करें तो यहाँ पर नियरेस्ट जो एयरपोर्ट है वो है जयपुर एयरपोर्ट। जी हाँ, जयपुर नहीं जयपुर एयरपोर्ट, जो कि 70 किलोमीटर की डिस्टेंस पर है। बाकी नियरेस्ट रेलवे स्टेशन की बात करें तो वो है सुनाबेड़ा रेलवे स्टेशन, जो 5 किलोमीटर के डिस्टेंस में पड़ जाता है। बस स्टैंड की बात करें अगेन सुनाबेड़ा यहाँ पर। तो ये सभी जो है कनेक्टिविटी एरिया है। यहाँ पर रिव्यूज की अगर हम बात कर लें यूनिवर्सिटी के, तो यार यहाँ पर पॉजिटिव रिव्यूज की अगर हम बात करें तो सबसे पहले एक्सपीरियंस फैकल्टी है, काफ़ी नॉलेजेबल है। उसके बाद यहाँ पर जो रिसर्च आ, में सबसे ज़्यादा जो है फोकस वो रिसर्च के ऊपर किया जाता है। ब्यूटीफुल कैंपस है, पोल्यूशन फ्री ग्रीन कैंपस यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगा। नेगेटिव रिव्यूज़ की बात करें, बेसिकली रिमोट एरिया में ये सिचुएटेड है, यानी आउटस्कर्ट्स में ज़्यादा पब्लिक ट्रांसपोर्टेशन यहाँ पर आपको देखने को नहीं मिलता है। मेजॉरिटी ऑफ द स्टूडेंट्स जो है उड़ीसा के ही हैं, मतलब लैक ऑफ डाइवर्सिटी, बाकी स्लो एडमिनिस्ट्रेशन है और Placements तो जैसा कि हमने देखा काफ़ी लो Placements यहाँ पर हैं। तो ये थी यार central university of ODISHA. इसी तरह के और कॉलेजेस के रिव्यूज़ अगर आपको चाहिए कमेंट सेक्शन में बताइए अगला कौन सा कॉलेज है जिसका रिव्यू आप चाहते हैं। और Telegram channel CUET by Student Khabri को ज्वाइन करना मत भूलिए, लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। And for more such information don't forget to subscribe CUET by Student Khabri.
I hope you like this video.
For more such videos, keep watching our channel.
And do not forget to like, share and subscribe.